हेलो दोस्तों, मैं शहबाज Great IQ में आप सभी का स्वागत करता हूँ। साइंस के प्रीवियस ईयर की क्लास को कंटिन्यू करेंगे। 24 सितंबर को जो शिफ्ट हुई थी उसके 25 क्वेश्चन साइंस के कंप्लीट करेंगे और सीरीज़ को आगे बढ़ाएंगे। तो स्टार्ट करते हैं पहले क्वेश्चन के साथ बिना किसी देरी के। एक क्वेश्चन यह आया था पहला आपका कि घनत्व निम्नलिखित में से किस अनुपात में होता है, ठीक है। तो डेंसिटी का रेशियो पूछा गया यहाँ पे। एक बात याद रखेंगे, यहाँ पर सिर्फ घनत्व पूछा गया है, डेंसिटी डेंसिटी पूछा गया है। यहाँ पे रिलेटिव डेंसिटी होता तो रिलेटिव डेंसिटी का कोई यूनिट ही नहीं होता है, ठीक है। मगर जो घनत्व होता है हमारा, इसका यूनिट होता है, अगर यूनिट की बात करें तो इसका unit kilogram upon metre cube होता है, ठीक है। तो अब हमारा जो किलोग्राम होता है ये रेफर करता है हमारे किसको, मास को, और जो हमारा एम की पावर क्यूब होती है, एम क्यूब जो होता है हमारा यहाँ पे मीटर क्यूब, वो हमारा करता है वॉल्यूम को, ठीक है। तो मास अपॉन वॉल्यूम जो है इसका रेशियो होता है। तो इसका मतलब क्या है, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। बहुत अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। प्रजातियों में से कौन सा जीवित रहने का लाभ प्रदान करता है तथा अनुवांशिक क्रम में योगदान देता है? तो ऐसी कौन सी ऐसी चीज़ है जो प्रजातियां होती हैं उसको पीढ़ी दर पीढ़ी आगे बढ़ा रहा है और एडजस्टमेंट किसमें होता है, तो वो क्या होता है, वो परिवर्तन है, ठीक है। परिवर्तन इसमें हो रहा है, चेंजेस लगातार हो रहे हैं प्रजातियों में, ठीक है। उसी की वजह से हम जो है सेक्रीफाइस कर पाते हैं, अपने आप को एडजस्ट कर पाते हैं एटमॉस्फेयर में, नहीं तो फिर एडजस्टमेंट नहीं हो पाएगा अगर सेम चलते आ रहे आएंगे, ठीक है। आगे चलते हैं नेक्स्ट। एक लड़का चार किलो का बैग है, तीस सेकंड तक पकड़ता है, किया गया कार्य बताइए, ठीक है। अब क्वेश्चन को ध्यान से समझेंगे। इसमें क्या बोला है कि एक बॉय होल्ड फोर के जी बैग, ठीक है, होल्ड किया हुआ है, वो आगे की तरफ नहीं लेके जा रहा, ना ही पीछे की तरफ लेके आ रहा, वो सिर्फ उसने पकड़ रखा है ऐसे करके तीस सेकंड तक। और हमारे फिजिक्स के हिसाब से कभी भी जो जो हमारा वर्क होता है ना, ठीक है, यहाँ इसने कार्य पूछा गया वर्क, तो वर्क तीन तरीके का होता है, तो पॉजिटिव होता है, नेगेटिव होता है या जीरो होता है। अगर वो डायरेक्शन के साथ वर्क काम करता है तो पॉजिटिव होता है, अगर डायरेक्शन के अपोजिट करता है तो नेगेटिव होता है। होल्ड करके रखता है या फिर ऊपर उठा के रखता है तो वो हमेशा जीरो होता है। तो यहाँ पर इसने होल्ड करके रखा है, इसीलिए इसका आंसर जीरो हो जाएगा। आगे चलते हैं। किसी घर में भट्टी में से कौन से विकिरण जो है निकलती है, ठीक है। पूछा है यहाँ पे रेडिएशन के बारे में पूछा गया है कि भट्टी में से कौन सी रेडिएशन निकलती है, तो ये इंफ्रारेड होती है। आगे चलते हैं नेक्स्ट। किसी रॉकेट का प्रक्षेपण न्यूटन के किस नियम के पर आधारित होता है, ठीक है। जब रॉकेट छूटता है तो क्या होता है, रॉकेट तो ऊपर की तरफ निकल जाता है, मगर जो उसकी गैस होती है, उसका जो प्रेशर होता है वो नीचे ज़मीन पे मारता है। आपने देखा भी होगा जब रॉकेट लॉन्च होते हैं तो सारा का सारा जितना प्रेशर होता है, धुआं वगैरह जो होता है वो नीचे की तरफ होता है। तो ये न्यूटन का कौन सा लॉ होता है, तो यहाँ पर इस पे न्यूटन का थर्ड लॉ लगता है, जहाँ पे न्यूटन के थर्ड लॉ में बताया गया है कि every action has equal and opposite reaction. इसमें क्या होता है कि एक कोई क्रिया होती है उसकी प्रतिक्रिया ज़रूर होती है पीछे की साइड। जैसे जब गन चलती है तो गोली आगे की तरफ निकलती है, मगर गन झटके से जो है पीछे की तरफ आती है, ठीक है। तो इसी तरीके से रॉकेट ऊपर की तरफ जाता है, मगर उसके जो प्रेशर होता है वो नीचे की तरफ आता है। तो ये हमारा न्यूटन का जो है थर्ड लॉ जो है वो बताता है, यानी ऑप्शन नंबर ए।
आगे चलते हैं नेक्स्ट की तरफ। किसी गोलाकार दर्पण की फोकस दूरी बताइए। यहाँ पे इन्होंने पूछा है स्पेरिकल मिरर है, स्पेरिकल मिरर की जब भी अगर फोकस दूरी की बात करेंगे तो सिंपल है, उसकी रेडियस हाफ हो जाती है, कुछ नहीं करना, सिर्फ इतना याद रखना है स्पेरिकल में रेडियस हाफ हो जाती है बस। अगर इससे रिलेटेड क्वेश्चन आता है तो रेडियस कैसी हो जाती है, कर्वेचर की हाफ। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। ये क्वेश्चन अच्छा है, ठीक है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और थोड़ा सा डिफिकल्ट यानी लेंथी टाइप का क्वेश्चन है। एक बंदूक से 12 ग्राम की गोली दागी जाती है, गोली बाहर निकलने में 0.06 सेकंड का समय लगता है, उसकी गति 600 मीटर प्रति सेकंड है। बंदूक द्वारा गोली पर लगाया गया बल यानी फोर्स बताना है हमें, ठीक है, कितना लगेगा यहाँ पे। क्वेश्चन समझ में आ गया आपको। 12 ग्राम जो है बताया गया गोली दागी जाती है, यहाँ पर हमें चलता है बंदूक से 12 ग्राम की गोली दागी गई, उसका वेट पता चल गया, मास पता चल गया हमें, ठीक है। अब यहाँ पे टाइम पता चल गया हमें और स्पीड भी पता चल गई। अब हमें बल निकालना है यानी फोर्स निकालना है, तो आपको पता है कि फोर्स का तो फॉर्मूला होता है मास इंटू एक्सेलरेशन, ठीक है, एम ए। मगर यहाँ पे एक्सेलरेशन तो दे नहीं रखा, अब हम किसको कैसे निकालेंगे, तो हमेशा हम इसको ये देखेंगे सेकेंड टाइम जब हमें निकालना होता है तो हम ये देखेंगे change in momentum, change, change in momentum, ठीक है, मोमेंटम। अब मोमेंटम का हिंदी में क्या कहते हैं, संवेग, इसको हम डिवाइड कर देंगे यहाँ पे टाइम के साथ। अब हमें पता है मोमेंटम जो होता है यानी संवेग जो होता है उसको हम शो करते हैं पी से, और इसका क्या होता है मास इनटू वेलोसिटी। मास कितना दे रखा है गोली का, कितना वेट दे रखा है, 12 ग्राम। अब हमें जब मास की जो हमारी यूनिट होती है फिजिक्स में, साइंस में, वो किलोग्राम होती है, इसलिए हम 12 ग्राम को जो है किलोग्राम में जब चेंज करेंगे, यानी 12 को जब हम 1000 से डिवाइड कर देंगे 1000 से किलोग्राम में चेंज करने के लिए, तो यहाँ पे जो इसका मास आ जाएगा वो कितना आ जाएगा, 0.012, ठीक है। और अगर बात करें हम वेलोसिटी की, यानी कितनी स्पीड से चल रही है वो 600 मीटर प्रति सेकंड से, मल्टीप्लाई कर देंगे हम इसे 600 से, तो हमारा मोमेंटम कितना आ जाएगा जब 600 से मल्टीप्लाई करेंगे, यहाँ पे आ जाएगा 7.2, ठीक है, 7.2 यहाँ पे आ जाएगा हमारा क्या मोमेंटम, संवेग जो है पता चल गया हमें, और हमारी स्पीड इसने दे ही रखी है, टाइम जो है, टाइम कितना दे रखा है, कितनी देर में, 0.06 सेकंड में, क्लियर हो गया। यानी फोर्स कितनी लगेगी यहाँ पे 7.2, और इसको हम डिवाइड कर देंगे 0.06 से, ठीक है, एक ज़ीरो यहाँ से हट जाएगा तो नीचे यहाँ 10 आएगा, यहाँ पे 10, और यहाँ से जब दो ज़ीरो हटेंगे तो ऊपर 100 आ जाएगा, इस ज़ीरो से ये ज़ीरो कट जाएगा, 720 डिवाइडेड बाय 6, 720 डिवाइडेड बाय 6 हो जाएगा, जब काटेंगे तो 120 आ जाएगा। फोर्स का जो हमेशा ऐसा यूनिट होता है वो न्यूटन में आता है, तो 120 न्यूटन, यानी कि ऑप्शन नंबर ए। समझ में आ गया होगा आपको। किसी को अगर स्लो लग रहा है तो वो तेज़ कर सकता है इस चीज़ को ताकि और फास्ट समझ सके, किसी को अगर फास्ट लग रहा है तो वो स्लो कर सकता है। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। संवेग, अभी हमने किया है मोमेंटम जो है वो क्या है, ठीक है। तो मोमेंटम यानी संवेग जो होता है एक वेक्टर इकाई होती है, ठीक है, वेक्टर यूनिट है, और वेक्टर यूनिट हमेशा जिसकी जो है कोई ना कोई उसकी दिशा जरूर होती है और मैग्नीट्यूड भी होता है। वेक्टर यूनिट की जो परिभाषा होती है वो होती ही ये है कि उसमें जो है कोई ना कोई परिणाम और कोई ना कोई दिशा ज़रूर होती है। तो इसमें परिणाम और दिशा दोनों यानी मैग्नीट्यूड और डायरेक्शन दोनों होती है। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। ऊर्जा के ऐसे स्रोतों की प्रकृति बतानी है जो बहुत लंबे समय से खत्म होने से फिर, फिर से नहीं बनाया जा सकता, ठीक है, मतलब उनको बनाया नहीं जा सकता बिल्कुल भी। ऐसे कौन कौन से होते हैं, ठीक है, सोर्स वो कौन से हैं जिनको जो खत्म हो जाएंगे तो उसको दोबारा नहीं बनाया जा सकता। तो हमें पता होना चाहिए कि वो ऐसे सोर्स होते हैं जो कभी खत्म होने के बाद बनाए नहीं सकते, वो नॉन रिन्यूएबल होते हैं हमारे, ठीक है, अनवीकरणीय स्रोत होते हैं नॉन रिन्यूएबल, जिसको बनाया नहीं जा सकता। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। विद्युत विगलन निम्नलिखित में से किस प्रकार आधारित है? ये विगलन का जब शब्द आ जाए ना यहाँ पे, ये जैसे ही आपके पास विद्युत विगलन आ जाए तब आप एकदम समझ जाएं कि यहाँ पे जो है ताप की बात चल रही है, ताप की। विगलन का सीधा रिलेशन आप ताप से समझ जाएंगे। अगर विद्युत विगलन बोला गया किस संबंधित है तो आप खुद समझ लिए, शीतलन से नहीं होगा, चुंबकीय चुंबकीय से नहीं होगा, ठीक है। यहाँ पर ये ऊष्मीय प्रभाव यानी ताप से रिलेटेड हो जाएगा, ऊष्मीय थर्मल इफेक्ट। क्लियर हो गया। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। निम्नलिखित में से कौन सी धातु शीतल जल के साथ जो है तीव्र रूप से अभिक्रिया करती है? तो इसमें आपको बता दूं आपको कि सिर्फ और सिर्फ जो है सोडियम जो है वो बहुत ज़्यादा जल के साथ जो है शीतल जल के साथ अभिक्रिया करता है, तो सोडियम इसका आंसर हो जाएगा। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। कॉपर ऑक्साइड और कार्बन मोनोऑक्साइड जब इसके साथ अभिक्रिया होता है तो अपचयन जो होता है उसमें अभिकारक कारक जो होता है वो कौन सा होता है? तो कार्बन ऑक्साइड, कॉपर ऑक्साइड और कार्बन मोनोऑक्साइड की जब अभिक्रिया होती है तो उसमें जो कारक की जो रूप में काम करता है वो कार्बन मोनोऑक्साइड होती है। सिंपल सा लॉजिक है, कार्बन मोनोऑक्साइड को अब आपको ये पता होना चाहिए शो कैसे करते हैं, तो कार्बन मोनोऑक्साइड को हम CO से शो करते हैं, तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। आगे चलते हैं नेक्स्ट। गतिज ऊर्जा को कैसे व्यक्त करते हैं, क्वेश्चन ये आया था, ठीक है, बड़ा सिंपल सा क्वेश्चन है। काइनेटिक एनर्जी के बारे में पूछा गया है, काइनेटिक एनर्जी, इसका फॉर्मूला आपको पता होना चाहिए, half M V square, V velocity हो जाता है यहाँ पे, और एम जो होता है हमारा वो मास हो जाता है। आगे अगर मैं बोलूँ इसी के आगे पोटेंशियल एनर्जी क्या होता है, पोटेंशियल एनर्जी स्थिर ऊर्जा, वो हमारी एम जी एच होती है, एच से हमारी हाइट, जी से ग्रेविटी और एम से हमारा मास हो जाता है। आगे चलते हैं नेक्स्ट। चार कक्षीय हृदय वाला गर्म रक्त वाला प्राणी कौन सा है? पहले तो हम ये देख लेते हैं कि चार कक्षीय वाला कौन सा है। यहाँ पे देख लिया रेप्टाइल, मैमल्स, फिश और एम्फीबियन, तभी हम समझ जाएं कि मैमल्स इसका आंसर हो जाएगा, आगे पढ़ने की जरूरत ही नहीं है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। संगमरमर पर तनु अम्ल हाइड्रोक्लोरिक एसिड जो होता है उसकी अभिक्रिया करने से क्या होता है? तो संगमरमर पर जब हाइड्रोक्लोरिक एसिड के साथ क्रिया करवाई जाती है तो हमारा जल जो होता है, जल और कार्बन डाइऑक्साइड को अलग कर दिया जाता है। तो इसकी डायरेक्ट जो रिएक्शन होती है वो सी ए सी एल टू और एच टू ओ को अलग कर देगा और सी ओ टू जो होती है उसको अलग कर देगा।
आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। किस वर्ग के जीव में गर्म रक्त होता है? देखो ये अभी कल या परसों दोबारा से एक क्वेश्चन था, ये यही वाला क्वेश्चन था सेम, ठीक है, उसी को रिपीटेड, काफ़ी सारे रिपीटेड क्वेश्चन आते हैं, तो इस सीरीज को कंटिन्यू जरूर करना आप, ठीक है। तो ये पूछा गया सिंपल सा, गर्म रक्त वाले कौन से हैं? तो यहाँ पर जो होता है पक्षी बर्ड जो होते हैं, बर्ड और मैमल्स जो होते हैं वो गर्म रक्त के होते हैं, ठीक है। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। आवर्त सारणी में अट्ठावन से लेकर इकहत्तर तक, ये पूछा गया अट्ठावन से इकहत्तर तक कौन से तत्व पाए जाते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर इस तरीके से यहाँ पे ग्रुप्स होते हैं यहाँ पे, और इस तरीके से यहाँ पर जो होते हैं ये पीरियड होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे दो अलग से दिए होते हैं, यहाँ पे अट्ठावन से लेकर इकहत्तर तक होता है, इसको हम लेंथेनाइड बोलते हैं, लेंथेनाइड, ठीक है। अट्ठावन से इकहत्तर वाला पूछा गया तो इसको हम लेंथेनाइड बोलते हैं, और नीचे वाला जो ग्रुप होता है ये वाला एक सौ तीन तक, एक सौ तीन तक जो ग्रुप होता है इसको हम एक्टिनाइड बोलते हैं। तो यहाँ पे इकहत्तर तक पूछी गई थी तो ये लेंथेनाइड हो जाएगा। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। यदि किसी तत्व के नाभिक में बारह प्रोटॉन हैं तो वो किससे संबंधित होगा? बारह प्रोटॉन का मतलब क्या है कि जो बारहवें प्रोटॉन का मतलब क्या होता है कि प्रो, नंबर ऑफ प्रोटॉन जितने भी होते हैं हमारे उतने ही हमारे क्या होते हैं एटॉमिक नंबर, ठीक है। परमाणु जो संख्या होती है एटॉमिक नंबर वो भी उतने होते हैं। पीरियोडिक टेबल हमारी एटॉमिक नंबर पे बनी हुई है। तो बारहवें नंबर पे जब आता है वो हमारा वो हमारा दूसरे ग्रुप में आता है, ठीक है, दूसरे ग्रुप में, आंसर नंबर ए। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। ये क्वेश्चन भी एक रिपीटेड क्वेश्चन है, ठीक है, बाईस तारीख की शिफ्ट में आया था ये क्वेश्चन, इससे रिलेटेड ही वापस रिपीट हुआ था ये। भ्रूण एक विशेष तंतु के सहायता से माँ के रक्त से पोषण प्राप्त करता है, ठीक है। जब जब बच्चा पेट में होता है, ठीक है, तब वो जो है कहाँ से अपना पोषण प्राप्त करता है, तो वो एक तंतु होता है जिसको प्लेसेंटा बोलते हैं, ठीक है। प्लेसेंटा एक तंतु होता है जहाँ से वो जो है मदर के ब्लड से जो है पोषण प्राप्त करता है, ठीक है, याद रखेंगे, गर्भनाल बोलते हैं इसको हिंदी में। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। सोडियम बाइकार्बोनेट का पीएच पट्टी पर रखा जाता है तो पीएच पट्टी जो होती है उसका रंग कैसा होता है? तो सोडियम बाइकार्बोनेट को पीएच की पट्टी पर रखने में कोई चेंजेस ही नहीं आता, ठीक है, कुछ भी कलर में फर्क नहीं आता, तो कोई भी परिवर्तन नहीं होता इसमें। आगे चलते हैं थोड़ा नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। संपीड़नों, यहाँ वर्ड का ध्यान रखेंगे, संपीड़नों का निर्माण उस स्थान पर होता है जहां पर वायुदाब क्या होता है। तो संपीड़न जो वर्ड है ना, ये तभी स्टार्ट होता है जब हमारा प्रेशर जो होता है वो बहुत ज़्यादा होता है, हाई होता है, ठीक है। तो इसका निर्माण कहाँ होगा? जहाँ पे प्रेशर हाई रहेगा। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। असंतृप्त हाइड्रोकार्बन यौगिक अत्यधिक काली धुआं के साथ कौन से ज्वाला प्रदान करते हुए और ऑक्सीजन में जलते हैं? तो अगर मैं सीधा रंग की बात करूं तो ये असंतृप्त हाइड्रोकार्बन जब होते हैं, जब ये जलने लगते हैं तब ये पीले रंग के जो गैस है, जो इसका कलर होता है वो पीले रंग का होता है। आगे चलते हैं नेक्स्ट। पाचन के दौरान पित्त जो होता है हमारा, बाइल जो होता है, बाइल वो किसका काम करता है? बाइल जूस जो होता है, ठीक है। पित्तरस जो होता है वो क्या कार्य करता है? तो जो फैट होता है उसको तोड़ने का, ठीक है, फैट को जो घोलने का, तोड़ने का, छोटे छोटे टुकड़े में जो होता है, ठीक है, पायसीकरण का काम करता है, वसा को पायसीकरण काम करता है, ठीक है, एमल्सिफिकेशन करता है फैट का।
आगे चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। लास्ट क्वेश्चन है, एम कक्षक में अधिकतम इलेक्ट्रॉनों की संख्या कितनी होती है, ये पूछा गया है। तो यहाँ पे अलग अलग जो शेल्स होती हैं, ठीक है, के एल एम एन, और इसका एक फॉर्मूला होता है, अगर पूछा जाए इलेक्ट्रॉनों की संख्या कितनी है तो यहाँ पे होता है टू एन का स्क्वायर, ठीक है। जब यहाँ पे हम एन की वैल्यू रखते चले जाएंगे तो इन सब की वैल्यूज़ भी आती चली जाएगी इलेक्ट्रॉनों की, ठीक है। तो जब हम यहाँ पे वन रखते हैं, टू की एन की पावर वन रखेंगे, वन का स्क्वायर कितना होता है, वन होता है, और टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो यहाँ पे कितना आ जाएगा, टू। जब यहाँ पे एन की वैल्यू हम टू रखेंगे तो क्या हो जाएगा, टू और टू का स्क्वायर, दो का स्क्वायर चार दूनी आठ, तो यहाँ पे आठ हो जाएगा। इसी तरीके से जब हम यहाँ तीन रखेंगे तो तीन का स्क्वायर कितना हो जाएगा, नौ, और नौ को दो से मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना हो जाएगा, नौ दूनी अट्ठारह, यहाँ अट्ठारह हो जाएगा। जब हम यहाँ पे चार रखते हैं, इसकी चार, तो चार का स्क्वायर कितना हो जाएगा, सोलह, दो को जब सोलह से मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना हो जाएगा, थर्टी टू। तो इस तरीके से हमारे कुछ भी पूछ सकता है वो एग्जाम में, आप आराम से निकाल सकते हैं इस फॉर्मूले के थ्रू। तो यहाँ पूछा क्या गया, एम का पूछा गया, तो एम में कितने होते हैं, अट्ठारह, आप आराम से कर सकते हैं अट्ठारह। तो ये 25 क्वेश्चंस थे जो 24 तारीख के शिफ्ट में आए थे, ये सारे मैंने कंप्लीट कर दिए। इस सीरीज़ को हम कंटिन्यू करेंगे। इसके साथ साथ अगर आपके कोई डाउट हैं तो वो मुझे कमेंट कर सकता है। और बहुत जल्दी ग्रुप डी के लिए जो स्टैटिक जी के एनटीपीसी में पूरे फेज में आई है, जैसे अवार्ड हो गए, स्पोर्ट्स हो गए, और भी जो इंपॉर्टेंट चीज़ें आई हैं सबसे ज़्यादा स्टैटिक जीके में, टेम्पल्स हो गए, वो जिसको किसी को दिक्कत होती है तो कमेंट कर देना, उसकी भी हम बहुत जल्दी एक कंपाइलेशन स्टार्ट करेंगे। इवनिंग में उसकी एक वीडियो रोज़ अपलोड किया करेंगे जल्दी से जल्दी, ताकि ग्रुप डी तक आपके मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक हैं वो कवर हो जाए, कोई दिक्कत ना हो। अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक ज़रूर कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye, all the best, take care.